नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। और आज मैं लाया हूँ एक और रेसिपी। और रेसिपी में मैं आज बनाने वाला हूँ dahi ke Sholay. Dahi ke Sholay आप घर पर कैसे बना सकते हैं, तो इसको बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो चलो करते हैं रेसिपी को स्टार्ट।
के लिए मैंने सबसे पहले लिया दही 200 ग्राम। उसके बाद मैंने लिया है हरी शिमला मिर्च हाफ, और हाफ ली है लाल शिमला मिर्च, और हाफ ली है पीली शिमला मिर्च, जिसको कि मैंने फाइन चॉप कर दिया है। और उसके बाद जो है मैंने लिया है एक मिर्ची, जिसको मैंने फाइन चॉप कर दिया है। और उसके बाद मैंने लिया है अदरक, अदरक को भी मैंने फाइन चॉप कर दिया है। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले ब्लैक नमक को। तो ब्लैक नमक सबसे पहले ऐड करेंगे, ये मैंने लिया है हाफ टी स्पून। और उसके बाद वाइट नमक एक फोर टी स्पून। उसके बाद जो है एक फोर टी स्पून मैंने लिया है वाइट पेपर। और उसके बाद एक टीस्पून मैंने लिया है जीरा क्रश। और उसके बाद जो है दो टीस्पून मैंने लिया है शुगर पाउडर। और उसके बाद जो है थोड़ा सा हरा धनिया। और इसको सबसे पहले हम इसको सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो इसको अच्छे से मिला देना है और ये सारे अच्छे से मिल चुके हैं। तो इस प्रकार से हमारा मिक्सचर तैयार है। अब हम सबसे पहले लेंगे ब्रेड, जिसकी की जो है हम चारों तरफ से एक एक करके सेट हटा देंगे। और उसके बाद दूसरी ब्रेड भी लेंगे और इस प्रकार से सेट हटा देंगे। उसके बाद मैंने ली है ब्रेड की ही पन्नी, जिसको कि मैंने साइड से काट दिया है इस प्रकार से।
और उसके बाद ब्रेड को लेंगे और उसमें जो हमने स्टफिंग तैयार करी है तो हम उसको ऐड करेंगे और इस प्रकार से इसको मोड़ लेंगे और साइड से यूँ दबाते हुए चले जाएंगे। इससे जो है इस प्रकार से शेप बन जाएगी। फिर दूसरा पीस लेंगे और हम सेम इसी प्रकार से इसको भी बना लेंगे। तो इससे ये होता है कि आपको साइड से दबाना होता है, जो स्टफिंग है वो जो है बाहर नहीं निकले, तो पीस को अच्छे से दबा देना है इस तरीके से। तो ये जो है dahi ke Sholay बनकर तैयार हैं। तो इस तरीके से बनाने हैं। और उसके बाद हमने तेल को हाई फ्लेम में गरम कर दिया है और उसके बाद जो है हम इसको फ्राई करेंगे। इसका ध्यान रखना है कि ये आपस में चिपके नहीं, तो थोड़ा सा हो जाए उसके बाद जो है हम इसको हिला लेंगे इस प्रकार से। तो इसको बीच-बीच में अच्छे से हिलाना है, ना हो जो कि चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। तो ये जो है dahi ke Sholay फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको काटेंगे इस प्रकार से। तो इस प्रकार से हम सारे पीस को काट देंगे और उसके बाद जो है सर्व करने के लिए तैयार हैं। तो इस प्रकार से एक प्लेट में लगा के हरा धनिया और चाट मसाला डाल दें।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साइड में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो आज के लिए इतना ही, एक बार फिर मिलूँगा एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।